वर्ष 1950-51 में हिमाचल प्रदेश में लगभग कितने हेक्टेयर क्षेत्र सेबों के अंतर्गत था? A 400 B 2000 C 4000 D 6000। Himachal Pradesh के बिलासपुर जिले में एचपीएमसी को फल और सब्जियां आदि की पैकिंग और ग्रेडिंग के लिए पैक हाउस और कोल्ड रूम किस स्थान पर स्थापित करने के लिए भारत सरकार से वित्तीय सहायता मिली है? A Shahtalai B Amarpur C Ghumarwin D Kuthera. Himachal Pradesh के मंडी जिले में हर्बल गार्डन किस स्थान पर है? A Nerchowk B Bhangrotu C Sundarnagar D Jogindernagar. Captain R C Lee ने किस वर्ष के आसपास कुल्लू क्षेत्र में सेब का बगीचा स्थापित किया? A 1870 B 1895 C 1905 D 1910। Himachal Pradesh के ऊना जिले में फ्रूट डेमोन्स्ट्रेशन फार्म कहाँ पर है? A Saloh B Anjoli C Jhalera D Pubbowal. HPMC Bilaspur जिले के किस स्थान पर फलों, सब्जियों, फूलों और औषधियों की पैकिंग ग्रेडिंग के लिए कोल्ड रूम स्थापित करेगा? A Jukhala B Ghumarwin C Shahtalai D Kandrour. वर्ष 2013-14 में दिसंबर 2013 तक हिमाचल में फलों का उत्पादन कितने लाख टन हुआ? A 6.57 B 7.23 C 7.80 D 8.28। Himachal Pradesh के आर्थिक सर्वेक्षण 2014-15 के अनुसार दिसंबर 2014 तक कितने लाख मीट्रिक टन फलों का उत्पादन हुआ था? A 4.83 B 5.76 C 6.29 D 6.53।
बहार, मल्हार और बागेश्वरी किसकी किस्में हैं? ए चाय की, बी आलू बुखारे की, सी आलू की, डी मशरूम की। सांता रोजा किस फल की किस्में हैं? ए आलू बुखारा, बी सेब, सी नाशपाती, डी खुमानी। हिमाचल प्रदेश को भारत का बागवानी राज्य किसके उत्पादन की वजह से कहते हैं? ए आम, बी सेब, सी नींबू, डी होप्स। वर्ष 2011-12 में हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आमों की पैदावार में दूसरा स्थान प्राप्त किया? A Hamirpur, B Una, C Sirmaur, D Mandi. Himachal Pradesh में कौन सा जिला सेब उत्पादन में शीर्ष पर है? A Kinnaur, B Kullu, C Sirmaur, D Shimla. Himachal Pradesh का कौन सा जिला आम का अधिकतम उत्पादक है? A Kangra, B Kinnaur, C Manali, D Chamba. Ribba अंगूरों की भूमि किस जिले में स्थित है? A Kullu, B Lahaul Spiti, C Kinnaur, D Solan. Kullu घाटी में सेब बाग में सेब का पेड़ लगाने वाला प्रथम स्थानीय कृषक था। Colonel Priti Chand, B Pratap Singh, C Maheshwar Singh, D Padha Bansilal.